नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the book society में, जहां हम आज की क्लास में सब्जेक्ट कोड BPSC 134 के चैप्टर नंबर थ्री को डिस्कस करेंगे। चैप्टर का नाम होगा वैश्विक व्यवस्था का विकास विश्व युद्ध द्वितीय तक। इस चैप्टर से दो प्रमुख प्रश्न बनते हैं जिनके पेपर में आने की संभावना सबसे ज़्यादा रहती है। पहला प्रश्न ये बनता है कि प्रथम विश्व युद्ध के कारणों की व्याख्या कीजिए, और दूसरा प्रश्न ये बनता है कि द्वितीय विश्व युद्ध के कारणों की व्याख्या कीजिए। यानी कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और सेकंड वर्ल्ड वॉर, इन दोनों में से किसी एक के रीज़न आपसे वो पूछेगा। या तो डायरेक्ट आपसे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के रीज़न पूछेगा या फिर सेकंड वर्ल्ड वॉर के रीज़न पूछेगा, दो में से एक चीज़ आपसे पूछेगा। तो जैसे कि टाइम बहुत कम है, एग्जाम टाइम है, तो हम सीधे हर चैप्टर से उन्हीं चीज़ों की चर्चा करेंगे जिसके प्रश्न आने की संभावना ज़्यादा होती है। तो जैसे कि चैप्टर की जब यहाँ से शुरुआत होगी तो सबसे पहले चैप्टर में एक प्रस्तावना होगी। प्रस्तावना तो कुल मिलाकर हमें यही बताएगी कि आगे चैप्टर में हमें क्या पढ़ना है। फिर थोड़ा सा यहाँ पर एक पैराग्राफ बताया गया चैप्टर में कि प्राचीन काल से लेकर आधुनिक काल तक किन किन सभ्यताओं का विकास हुआ है। और फिर जो हमारा प्रश्न जहाँ से बनना है वो प्रश्न हमारा यहाँ से बनना है कि प्रथम विश्व युद्ध और उसके कारण। ठीक है भाई, तो हम डायरेक्ट अब जो है जितने भी चैप्टरों की वीडियो अपलोड करेंगे उसमें डायरेक्ट उन टॉपिक्स की सीधे चर्चा करेंगे जिसके पेपर में आने की संभावना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखो, आप सभी को बताया जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ है वो 1914 से लेकर 1918 तक हुआ है। ठीक है, तो 1914 टू 1918 तक फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ। इस युद्ध की जो शुरुआत है वो 28 जुलाई 1914 को हुई और धीरे-धीरे करके इस युद्ध में विश्व की उस समय की जो सबसे बड़ी शक्तियां थीं वो इस युद्ध में धीरे-धीरे करके शामिल हो गईं। एक तरफ अगर हम बात करें तो मित्र राष्ट्र थे और दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो केंद्रीय शक्तियां थीं। अगर हम मित्र राष्ट्रों की बात करें तो इसमें फ्रांस था, ब्रिटिश साम्राज्य था पूरा का पूरा, रूसी साम्राज्य था, इटली था और आगे चलकर यूएसए भी तीन साल बाद इसमें शामिल हुआ और युद्ध के अंत तक जापान भी मित्र राष्ट्रों में शामिल हो गया। जबकि हम केंद्रीय शक्तियों की बात करें तो केंद्रीय शक्तियों में जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी और ऑटोमन साम्राज्य था। यानी कि एक तरफ के ग्रुप में जर्मनी था, ऑस्ट्रिया था, हंगरी था और ऑटोमन साम्राज्य था। जबकि दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो फ्रांस, ब्रिटिश साम्राज्य, रूस, इटली, यूएसए और आगे चलकर जापान भी। ठीक है भाई, इस युद्ध में ऑस्ट्रिया, हंगरी और ऑटोमन साम्राज्य का पतन हो गया। यानी कि जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी और ऑटोमन ये हार गए, केंद्रीय शक्तियाँ हार गईं और जो मित्र शक्तियाँ थीं ये जीत गईं। लेकिन बात ये आती है इस युद्ध के कारण क्या थे, आखिर वो कौन से कारण थे जिनकी वजह से करोड़ों लोगों को अपनी जान देनी पड़ी और बहुत सारे लोग ऐसे रहे जो आंकड़ों में गुम हो गए, यानी कि लापता हो गए। तो इतने बड़े पैमाने पर जान माल की जो हानि हुई उसके क्या कारण थे, हम ये जानने जा रहे हैं। तो प्रथम विश्व युद्ध का जो पहला कारण है वो है राष्ट्रवाद। देखो, राष्ट्रवाद का अर्थ है देशभक्ति की भावना का प्रचार प्रसार। हुआ क्या था, यूरोपीय देशों की अगर हम बात करें या वर्ल्ड में किसी भी देश की बात करें तो पहले लोगों के अंदर राष्ट्रवाद की भावना नहीं थी। लोग अपना डेली रूटीन में बिजी हैं, खा रहे हैं, कमा रहे हैं, इससे ज़्यादा उन्हें कुछ नहीं है।
धीरे धीरे करके जो यूरोप की कुछ बड़ी महाशक्तियाँ थी लाइक that Britain, France, ये साम्राज्यवाद को बढ़ावा देने लगी। अब साम्राज्यवाद को जब बढ़ावा देने लगी तो इन्होंने छोटे छोटे देशों को अपने कंट्रोल में रखना शुरू कर दिया और धीरे धीरे करके लोगों के मन में, लोगों के, अपने देश के लोगों के मन में ये भावना भरने लगी कि हम ही सर्वोच्च हैं, हम ही सर्वोच्च हैं और हम ही सर्वोच्च हैं। तो जब एक देश के लोगों में ये भावना आ जाती है तो वो देश कहीं ना कहीं यूनिटी में आ जाता है, एकता में आ जाता है और फिर उसकी पावर बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। क्योंकि ह्यूमन बिहेवियर ऐसा है कि ये हमेशा मोटिवेट होना चाहता है। बिल्कुल यही सीन हुआ 1789 में। 1789 में फ्रांस में क्रांति हुई और उसके बाद स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे का नारा आया और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में एकदम से एक नया मोड़ आ गया। राष्ट्रवाद एकता के साथ साथ विभाजन भी पैदा करता है। अगर हम राष्ट्रवाद की बात करें तो राष्ट्रवाद के माध्यम से जर्मनी का एकीकरण हुआ, इटली का एकीकरण हुआ, लेकिन ऑटोमन साम्राज्य का विघटन भी हुआ। ऑटोमन साम्राज्य जिसमें बाल्कन कंट्रीज भी थी, उन्होंने इससे स्वतंत्रता की मांग कर दी। हमारे देश में भी राष्ट्रवाद की भावना की वजह से ही हमारा देश स्वतंत्र हो पाया। तो एक तरफ राष्ट्रवाद देशों की स्वतंत्रता को लेकर आया, उसने देश का एकीकरण भी करवाया, तो दूसरी ओर राष्ट्रवाद ने संघर्ष और तनाव के बीज भी बो दिए। ब्रिटेन और ब्रिटेनवासी ये सोचते थे कि पूरे विश्व पर अधिकार करना उनका दायित्व है। ऐसे में उन लोगों की यही भावना युद्ध तक चली गई। जर्मनी के लोग सोचते थे कि आर्य जनजाति सबसे सर्वश्रेष्ठ है, उनका दबदबा होना चाहिए, ये भावना उन्हें युद्ध तक ले चुकी। इस तरह के विचारों ने समाज में अन्य और हम में विभाजन कर दिया, यानी कि हम अलग हैं, अन्य अलग हैं। तो राष्ट्रवाद की भावना देश को तो जोड़ती है, लेकिन वो और दूसरे देशों के लिए खतरा होती है और ऐसे में वो खतरा युद्ध तक चला ही जाता है। तो प्रथम विश्व युद्ध का कारण ये था कि प्रथम विश्व युद्ध से पहले यूरोप में कुछ नाटकीय घटनाएँ घट रही थी और बड़े पैमाने पर लोगों के अंदर राष्ट्रवाद पनप रहा था और राष्ट्रवाद की भावना उन्हें युद्ध के मैदान तक ले गई। और एक चीज़ ध्यान रखना, कोई भी युद्ध होता है तो उसमें कोई एक कारण जिम्मेदार नहीं होता है, उसके पीछे कारणों की एक चैन चलती है और वो सब मिलकर एकदम से एक विस्फोट करते हैं। इसी सीरीज में हमारा दूसरा कारण जो है वो है आर्थिक साम्राज्यवाद। अब देखो, आर्थिक साम्राज्यवाद में यह है कि यूरोप में ब्रिटेन, फ्रांस, स्पेन, नीदरलैंड और हॉलैंड, हॉलैंड नीदरलैंड बात एक ही है, ठीक है। तो यानी कि स्पेनिश, डच, पोर्टुगीज और ब्रिटिश, फ्रांसीसी, ये सब दूसरे देश की यात्राएँ कर रहे हैं, दूसरे देश की ओर जाने वाले जो समुद्री मार्ग है उनकी खोज कर रहे हैं और साथ साथ उन देशों में को अपने क्षेत्र में मिला रहे हैं, उन्हें उपनिवेश बना रहे हैं। जैसे कि ब्रिटिशर्स ने हमें भी अपनी कॉलोनी बनाया, यानी कि भारत भी उनकी कॉलोनी बना, भारत भी उनका उपनिवेश बना। इसी प्रकार से स्पेनिश जो है वो साउथ अमेरिका की ओर गए, इसी प्रकार से नॉर्थ अमेरिका की तरफ भी ये लोग गए। तो ऐसे में आर्थिक साम्राज्यवाद जब फैला तो आर्थिक साम्राज्यवाद ने प्रथम विश्व युद्ध में सबसे बड़ा रोल अदा किया है, जहाँ पर हर बड़ी महाशक्ति इन देशों के बंटवारे को लेकर लड़ रही है, अफ्रीका के बंटवारे को लेकर लड़ रही है, यानी कि कौन सा देश किसका गुलाम होगा, कौन सा देश किसका गुलाम होगा, इसको लेकर लड़ाई झगड़े हो रहे हैं। भारत में भी अगर हम बात करें, अगर आप भारत के इतिहास पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि सबसे पहले उपनिवेश के लिए बड़े पैमाने पर यहाँ पर लड़ाइयाँ हुई हैं। ब्रिटेन और फ्रांस का युद्ध तो सबसे प्रमुख रहा है, पुर्तगालियों के साथ भी युद्ध हुआ ब्रिटिशर्स का। तो भारत में भी ब्रिटिशर्स आए, पुर्तगाली आए, फ्रांसीसी आए, डचिस आए, तो ये जो बड़ी बड़ी महाशक्तियाँ थी, इनके बीच में आर्थिक साम्राज्यवाद को लेकर ये नई नई कॉलोनियों पर जो कब्जा करना चाहती थी, इसने कहीं ना कहीं प्रथम विश्व युद्ध में प्रतिद्वंदिता को जन्म दिया और प्रथम विश्व युद्ध का बहुत बड़ा कारण यही था। तीसरा कारण है प्रथम विश्व युद्ध का गुप्त संधियाँ। तो गुप्त संधियों को बनाना एक और कारण था। इसकी शुरुआत कहाँ से होती है? इसकी शुरुआत होती है 1871-72 में फ्रांस और पर्शिया का एक छोटा सा युद्ध हुआ था। तो 1871-72 में फ्रांस और पर्शिया का जो युद्ध हुआ था, यहाँ पर लिखा हुआ है फ्रैंको पर्शिया युद्ध। ये युद्ध पर्शिया के सब फेवर में था, यानी कि पर्शिया इस युद्ध को जीत गया और फ्रांस इस युद्ध को हार गया। लेकिन पर्शिया उस समय जर्मनी का पार्ट था, तो एक तरीके से देखा जाए तो इस युद्ध को जर्मनी ने जीता था और फ्रांस के दो बड़े क्षेत्र जीत लिए थे उसने, अल्सेक और लॉरेंस। वो उसने अपने कब्जे में कर लिया अल्सेक और लॉरेंस को। अब ऐसे में जर्मनी को यह भी पता था कि फ्रांस अपने इस अपमान को पी नहीं जाएगा, वो इस अपमान का बदला लेगा और भविष्य में वो जर्मनी पर आक्रमण करेगा ताकि वो अपने क्षेत्र अल्सेक और लॉरेंस को वापस ले सके। अब ऐसे में फ्रांस को कमजोर करने के लिए जर्मनी ने क्या करा, ग्रुप बनाने शुरू कर दिए। जर्मनी ने ऑस्ट्रिया हंगरी के साथ एक गुप्त संधि कर ली। इतना ही नहीं, उसने रूस के साथ भी एक संधि कर ली। लेकिन इधर फ्रांस को भी ये पता था कि जर्मनी ये संधि कर रहा है, कर रहा है और उसे कमजोर करने के लिए कर रहा है। तो ब्रिटेन और फ्रांस में जो वर्षों पुरानी शत्रुता थी उसे भुला दिया गया और ब्रिटेन और फ्रांस एकजुट हो गए। आगे चलकर फ्रांस ने रूस के साथ भी समझौते कर लिए। 1904 में फ्रांस और ब्रिटिश के बीच में विवादों को हल कर लिया गया और एंटेंटे कॉर्डियल कॉर्डियल पर हस्ताक्षर भी किए गए। तो इस प्रकार से जो गुप्त संधियाँ हो रही थी यूरोप में, अलायंस बन रहे थे, इधर ब्रिटेन और फ्रांस एकजुट हो रहे हैं, उधर जर्मनी और हंगरी एकजुट हो रहे हैं, ये कहीं ना कहीं गुटबंदी को बढ़ावा दे रहे थे और यूरोप दो भागों में बढ़ चुका था। एक तरफ जर्मनी का गुट था और एक तरफ ब्रिटेन और फ्रांस का गुट था। इसके अलावा प्रथम विश्व युद्ध का एक और बहुत बड़ा कारण है हथियारों की होड़। नेपोलियन बोनापार्ट ने अपनी सेना की ताकत को बढ़ाना शुरू करा। तो जब कोई व्यक्ति अपनी सेना की ताकत को बढ़ाता है तो इसका मतलब यह है कि वो दूसरे क्षेत्रों पर आक्रमण करेगा ही करेगा, ऐसा दूसरे क्षेत्रों को लगेगा ही लगेगा। तो नेपोलियन की सेना की ताकत बढ़ रही थी, जिसकी वजह से पूरा यूरोप हिल चुका था। अन्य राष्ट्रों ने उसे हराने के लिए अपनी सेनाओं का गठन करना शुरू कर दिया और वाटरलू के युद्ध में नेपोलियन बोनापार्ट हार गया। नई नई शक्तियां उभरी, हथियारों की होड़ शामिल हो गई। जर्मनी, रूस, ऑस्ट्रिया, हंगरी, हर एक व्यक्ति, हर एक देश अपनी सैनिक शक्तियों को बढ़ाना शुरू कर देता है। जापान की सैन्य ताकत ने न केवल चीन, कोरिया बल्कि रूस, यूएसए के लिए भी चिंता का विषय हो गया। 1905 के युद्ध में जापान ने रूस को हरा दिया था। तो अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में अपनी श्रेष्ठता साबित करने के लिए युद्ध प्रमुख कारक बन गया। हर एक देश हथियारों की होड़ में लग गया, हर एक देश अपनी नौसेना को और अपनी जो मिलिट्रियन है इसको बढ़ावा दे रहा था। हथियारों की होड़ जो हुई ये सबसे ज़्यादा हुई एंग्लो जर्मन, यानी कि एंग्लो में इंग्लैंड और जर्मनी मतलब जर्मनी। तो उस, उस समय सबसे सर्वश्रेष्ठ जो नेवी थी, सबसे सर्वश्रेष्ठ जो नौसेना थी वो थी अंग्रेजों की। और जर्मनी को पता था अगर युद्ध में अंग्रेजों को हराना है तो हमें अपनी सबसे ज़्यादा नौसेना को बढ़ावा देना होगा। और ऐसे में जर्मनी ने अपनी नेवी पर सबसे ज़्यादा ध्यान दिया। जर्मनी ने अपनी नेवी को मजबूत करना शुरू कर दिया। जर्मनी के राजा थे उस समय केसर विलियम द्वितीय।
समुद्र में जर्मनी की पावर बढ़ने लगी और इससे जलते हुए ब्रिटिशर्स ने उसका मुकाबला करने का निर्णय लिया। सबसे बड़ी बात थी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर होने के लिए कि कोई एक बड़ा ऐसा संगठन नहीं था जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में देशों को कंट्रोल कर सके। जैसे आज की डेट में यूएनओ है, हालाँकि यूएनओ भी पूरी तरीके से काम नहीं कर पा रहा है, बट फिर भी बातचीत का एक रास्ता तो खोल रहा है। लेकिन अगर हम ट्वेंटी सेंचुरी की स्टार्टिंग की बात करें तो उस समय ऐसा कोई प्रभावशाली ऑर्गेनाइजेशन नहीं थी जो दो देशों के बीच के युद्ध को रोक सकती, दो देशों के बीच में बातचीत को बढ़ावा दे सकती। और ऐसे में ऐसे में ये हुआ कि जब युद्ध शुरू हुआ तो उनके बीच में रोकने वाला कोई नहीं था। किसी भी युद्ध को बढ़ावा देने में प्रेस की भूमिका होती है, मीडिया की भूमिका होती है, और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को बढ़ावा देने में भी मीडिया की निगेटिव भूमिका बहुत महत्वपूर्ण थी। युद्ध के 40 साल पहले कई सरकारों के देशों के बीच युद्ध चल रहे थे, लेकिन आगे चलकर युद्ध को कम करने के लिए ईमानदारी से प्रयास किए गए, आपसी भाईचारे को बढ़ावा दिया गया। लेकिन जो मीडिया थी इसने भाईचारे की भावना को कभी भी अपनी हेडलाइन नहीं बनाया। मीडिया ने हमेशा पुराने संबंधों में ही नमक मिर्च डालकर जनता के सामने प्रचारित प्रयास किया, तो जनता के मन में जो दुश्मनी वाली भावना थी वो कभी मिट ही नहीं पाई। फॉर एग्जाम्पल आज देख लो आप, भारत की ये जो मीडिया है ये कभी भी आपसी सौहार्द को नहीं दिखाती, आपसी भाईचारे को नहीं दिखाती। कोई अगर क्राइम होता है तो उसकी जाति तक चले जाते हैं, उसके धर्म तक चले जाते हैं। अरे भाई कोई क्राइम हुआ तो एक बंदा क्रिमिनल होगा और दूसरा बंदा पीड़ित होगा, उतना बता के छुट्टी करो ना। लेकिन नहीं, यही चीज़ फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान थी। तो प्रेस, प्रेस की जो ये नकारात्मक भूमिका थी इसने ही फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को बढ़ावा देने में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है। आगे अगर हम बात करें तो प्रथम विश्व युद्ध के लिए नेताओं की व्यक्तिगत महत्वाकांक्षाएं भी जिम्मेदार थीं। भाई देखो, किसी देश की जो लीडरशिप है वो उस देश को प्रभावित करते ही करते है, सीधी सी बात है। प्रथम विश्व युद्ध के समय अगर हम बात करें तो जर्मनी के सम्राट थे केसर विलियम द्वितीय। ये अपने आप को नौसेना में सबसे ज़्यादा मजबूत देश बनाना चाहते थे और किसी भी समझौते को करने के लिए तैयार नहीं थे। इसी प्रकार से रूस का राजा जार और उसकी पत्नी भी महत्वाकांक्षी थी। इन्होंने भी सर्बिया को उकसा दिया ऑस्ट्रिया हंगरी के खिलाफ और फाइनली युद्ध हो गया। ऑस्ट्रिया और सर्बिया के बीच में प्रतिद्वंद्विता चल रही थी जिसने अंतर्राष्ट्रीय स्थिति को सबसे ज़्यादा खराब कर दिया। ऑस्ट्रिया हंगरी अपने साम्राज्य का विस्तार करना चाहते थे, स्लाव क्षेत्रों को जोड़ना चाहते थे, समुद्र तक अपनी पहुंच बनाना चाहते थे। दूसरी ओर सर्बिया ने स्लाव राष्ट्रवाद का प्रतिनिधित्व किया और यह कहा नहीं, जो स्लाव है वो ऑस्ट्रिया हंगरी के साथ नहीं मिलेंगे। परिणाम यह हुआ कि रूसी जार ने अपनी पत्नी के हस्तक्षेप से इन दोनों के बीच में तनाव को और बढ़ा दिया, यानी कि तनाव को कम करने की जगह रूस ने इस तनाव को और ज़्यादा बढ़ा दिया। और फाइनली युद्ध का अंतिम चरण, यानी कि युद्ध शुरुआत होने का अंतिम जो कारण था वो शुरू होता है। क्योंकि जब आपको कोई युद्ध करना है तो कोई ठोस कारण भी तो चाहिए, और वो कारण यहाँ से शुरू होगा। ऑस्ट्रिया के राजकुमार होंगे आर्क ड्यूक फ्रांज फर्डिनेंड और उसकी पत्नी की हत्या कर दी जाएगी। तो ऑस्ट्रिया के आर्क ड्यूक फ्रांज फर्डिनेंड और उसकी पत्नी की हत्या करी जाएगी। 28 जून 1914 को ताबूत में अंतिम कील ठोक देगी। सर, और ये इनकी हत्या का जो आरोप है वो सर्बिया के जो स्लाव जनजाति थी उनके ऊपर लगाया गया। ऑस्ट्रिया ने 48 घंटे का अल्टीमेटम दिया कि भाई हमारी शर्तों को मानो या युद्ध के लिए तैयार रहो। सर्बिया में भी इन शर्तों को मान भी लेता, लेकिन रूस ने कहा सर्बिया से कि तुम्हें इस शर्तों को मानने की जरूरत नहीं है, हम तुम्हारे साथ हैं। और फाइनली सर्बिया ने इस, इस शर्तों को मानने से मना कर दिया। परिणाम ये हुआ कि ऑस्ट्रिया ने सर्बिया पर आक्रमण कर दिया और यहीं से शुरुआत होती है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की। कह रहा है युद्ध शुरू होने के बाद भी जर्मनी ने ऑस्ट्रिया को नरम रुख अपने के लिए राजी करा, यानी कि जर्मनी ने यह कहा ऑस्ट्रिया से कि भाई युद्ध अभी ना ही लड़ा जाए तो ही ज़्यादा सही है। लेकिन रूस ने अपनी सेना जुटाई और सर्बिया की सहायता के लिए आ गया। जब सर्बिया की सहायता के लिए रूस आ गया तो ऑस्ट्रिया की सहायता के लिए जर्मनी को आना ही पड़ा और जर्मनी के आते के साथ ही यह युद्ध शुरू हो गया। फ्रांस भी रूस की मदद के लिए आ गया, ब्रिटेन भी युद्ध में प्रवेश कर गया, बेल्जियम की सहायता के लिए बुल्गारिया और तुर्की भी आ गए और परिणामतः यह युद्ध शुरू हो गया। और लगातार तीन चार साल तक चौदह से अट्ठारह तक युद्ध में मारकाट का माहौल बना रहा। फाइनली नवंबर 1918 में यह युद्ध समाप्त हुआ। जर्मनी ने आत्मसमर्पण कर दिया, केंद्रीय शक्तियां हार गईं, मित्र शक्तियां जीत गईं, जर्मनी का भाग्य का सितारा डूब गया और जर्मनी के साथ शांति संधि की गई। इस शांति जो ये शांति संधि हुई एक तरफा संधि थी। हारे हुए देशों से पूछा भी नहीं गया कि उन्हें संधि की शर्तें माननी है या नहीं माननी है। और ऐसे में वर्सेल्स की संधि हुई, जिसे वर्साई की ऐतिहासिक संधि भी कहा जाता है। वर्साई की संधि जर्मनी पर थोपी गई सबसे अपमानित संधि थी। जर्मनी से बिना पूछे उसके औद्योगिक धंधे चौपट कर दिए गए, उसकी मुद्रा को बदल दिया गया। इतना ही नहीं, ये कह दिया गया कि जर्मनी अपनी सेना नहीं रख सकता है, जर्मनी की सैनिक शक्ति को भी खत्म कर दिया गया और ऐसे में जर्मनी को पूरे घुटने के बल पर ला दिया गया। लेकिन ये चीज़ जितनी जर्मनी के लिए बेकार थी, आगे चलकर उतनी ही जर्मनी के लिए चीज़ सही होगी। और इस अपमानित परिस्थितियों में एक व्यक्ति लीडर बनकर उभरेगा और उसका नाम होगा एडोल्फ हिटलर। और यही फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की जो वर्साय संधि थी, यही सेकंड वर्ल्ड वॉर का कारण बनेगी। ठीक है भाई, तो अगर एग्जामिनर आपसे पूछता है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के कारण बताइए, तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के जो कारण आप बताओगे, तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के कारण में आप बताओगे सबसे पहले राष्ट्रवाद का उदय, फिर आर्थिक साम्राज्यवाद, गुप्त संधियां, हथियारों की होड़, अंग्रेज और जर्मनों की नौसेना की प्रतिद्वंदिता, कोई अंतर्राष्ट्रीय संगठन का ना होना, प्रेस की भूमिका, नेताओं की महत्वाकांक्षाएं, ऑस्ट्रिया और सर्बिया के बीच प्रतिद्वंदिता और फाइनली ऑस्ट्रिया के आर्कड्यूक फ्रांज फर्डिनेंड और उसकी पत्नी की हत्या, सर्बिया और हंगरी का युद्ध होना शुरू और परिणामतः सभी बड़ी महाशक्तियां इस युद्ध में कूद गईं। युद्ध की समाप्ति वर्साई की संधि से होती है और यही वर्साई की संधि द्वितीय विश्व युद्ध का कारण बनती है। आशा है चीज़ें आपको यहाँ तक समझ में आई होंगी। कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें।
अब हम बात करने जा रहे हैं इस चैप्टर के दूसरे महत्वपूर्ण प्रश्न की, जिसका जो प्रश्न है कि द्वितीय विश्व युद्ध के कारणों की व्याख्या कीजिए। द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत होती है 1 सितंबर 1939 को, जब जर्मनी पोलैंड पर आक्रमण करेगा। ब्रिटेन और फ्रांस पोलैंड के बचाव में आएँगे और 3 सितंबर 1939 को जर्मनी पर हमला शुरू होगा। जल्द ही कई देश जर्मनी पर युद्ध छेड़ देंगे। जापान इधर चीन पर हमला कर देगा। इटली कुछ समय तक युद्ध से दूर रहेगा, लेकिन अंततः इस बार इटली जर्मनी की सहायता के लिए आएगा। यानी कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में इटली जर्मनी के अगेंस्ट था, बस इस बार इटली जर्मनी के साथ होगा। और इस बार में युद्ध दो ग्रुप में लड़ा जाएगा, एक तरफ होंगे मित्र राष्ट्र और एक तरफ होंगे धुरी राष्ट्र। मित्र राष्ट्र में होंगे अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस और सोवियत संघ, और धुरी राष्ट्र में होंगे जर्मनी, जापान और इटली। लेकिन युद्ध का अंत फिर से जर्मनी के पक्ष में नहीं रहेगा। जर्मनी, जापान और इटली इस युद्ध को हार जाएँगे और अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस और सोवियत संघ का ग्रुप युद्ध जीत जाएगा। लेकिन बात फिर से वही आती है कि इतने बड़े युद्ध के पीछे क्या रीज़न थे। तो द्वितीय विश्व युद्ध का सबसे पहला कारण था वर्साय की संधि, यानी कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जो वर्साय की संधि हुई थी, इस संधि की शर्तें जर्मनी पर थोपी गई थी। ये संधि बहुत अपमानित संधि थी और इस संधि से जो अपमान जर्मनी का हुआ था, जर्मनी के शासक उस अपमान का बदला लेना चाहते थे और इसी बदले की भावना ने द्वितीय विश्व युद्ध को बढ़ावा दिया। दूसरी बात यह है कि सामूहिक सुरक्षा व्यवस्था की विफलता। तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद कुछ रूल और रेगुलेशन सेट किए गए। लीग ऑफ नेशंस नाम की एक संस्था बनाई गई। लीग ऑफ नेशंस का काम ये था कि दो देशों के बीच में अगर युद्ध होंगे तो उसे वहीं पर समाप्त किया जाएगा और जो देश हमला करेगा उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। लेकिन लीग ऑफ नेशंस अपना कार्य अच्छे से ना कर पाया और आगे चलकर जब छोटे-छोटे युद्ध हुए तो लीग ऑफ नेशंस जो है वो कोई ठोस निर्णय लेने से बचा रहा। परिणाम ये रहा कि लीग ऑफ नेशंस असफल हो गया और वो द्वितीय विश्व युद्ध को नहीं रोक पाया। यानी कि फिर से वही वाली बात थी कि कोई एक ठोस संस्था नहीं थी जो बड़े-बड़े देशों को कंट्रोल कर सके। परिणाम दूसरा विश्व युद्ध। तीसरी बात यह थी कि निशस्त्रीकरण की विफलता। निशस्त्रीकरण का मतलब होता है हथियारों की रोक। तो सेकंड फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद ये बात की गई लीग ऑफ नेशंस के द्वारा कि विश्व शस्त्रों की होड़ नहीं करेगा। पेरिस शांति सम्मेलन में निर्णय लिया गया कि सिर्फ रक्षा के स्तर तक ही हथियार रखे जाएँगे और बाकी हथियार कम कर दिए जाएँगे। लेकिन किसी भी देश ने पेरिस शांति सम्मेलन को गंभीरता से नहीं लिया और हथियारों के लिए घमासान जारी रहा। जर्मनी को शुरुआत में निशस्त्र कर दिया गया था, लेकिन आगे चलकर जर्मनी ने बड़े पैमाने पर हथियारों का संचय शुरू किया और किसी देश ने उसे रोका भी नहीं।
1930 की आर्थिक मंदी 1929 की शुरुआत में यूरोपीय देशों में अमेरिकी कर्ज अचानक से रुक गया, यानी कि अमेरिका जो पैसा यूरोपीय देशों को दे रहा था वो अचानक से रुक गया क्योंकि अमेरिका में मंदी शुरू हो गई। जर्मनी अपनी औद्योगिक प्रगति के लिए कर्जों, औद्योगिक प्रगति के लिए कर्जों पर बहुत निर्भर था और वो बहुत बुरी तरीके से इससे प्रभावित हुआ। सात लाख लोग बेरोजगार हो गए। जर्मनी ने कहा जो युद्ध की क्षतिपूर्ति उस पर थोपी गई थी वर्साई की संधि में, उसने वो पैसा देना भी बंद कर दिया। एडोल्फ हिटलर जो कि तानाशाही शासक था, उसने बागडोर संभाली और आर्थिक संकट का लाभ उठाया, क्योंकि जब किसी देश में आर्थिक संकट आता है तो उस देश की जनता असंतुष्ट हो जाती है और ऐसे में कोई लीडर उसी असंतुष्टता का फायदा उठाकर उन पर शासन करने लग जाता है। बिल्कुल यही करा हिटलर ने। तो विश्व में जो मंदी आई, इसने भी सेकंड वर्ल्ड वॉर को बढ़ावा देने में एक काम किया। रोम, बर्लिन, टोक्यो धुरी। तो रोम इटली की जगह है, बर्लिन जर्मनी की जगह है और टोक्यो जापान की जगह है। जर्मनी, इटली, जापान ने 1936, 1937 में एंटी कॉमेटॉन संधि का पालन करते हुए कम्युनिस्ट विरोधी मोर्चा अपनाया, यानी कि एक तरफ विश्व में रूस के नेतृत्व में कम्युनिज्म बढ़ रहा था। कम्युनिस्ट को रोकने के लिए जर्मनी, इटली और जापान ने एक मोर्चा बनाया। उनका ये काम था कि वो अपना साम्राज्य को बढ़ावा देंगे और रूस के साम्राज्य को रोकेंगे। उन्होंने चीन, ऑस्ट्रिया, चेकोस्लोवाकिया, अल्बानिया, पोलैंड जैसे छोटे देशों को पीड़ित किया। आगे माइनॉरिटीज़ की समस्या आई। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद यूरोप में बनाए गए नए नए राज्यों में अल्पसंख्यकों की संख्या काफ़ी थी। उदाहरण के लिए जर्मन अल्पसंख्यक और गैर जर्मनों के बीच में चेकोस्लोवाकिया और पोलैंड में थे। रोमानिया में रूसी अल्पसंख्यक थे। हंगेरियन अल्पसंख्यक रोमानिया और युगोस्लाविया में थे। जर्मन और स्लाव अल्पसंख्यक इटली में थे। यानी कि बहुत सारी माइनॉरिटीज अलग अलग देशों में थी और ऐसे में ये माइनॉरिटीज चाहती थी कि हमारे अंदर अलगाव की भावनाओं हमें अलग देश मिल पाए। हिटलर ने इनकी भावनाओं को और ज़्यादा भड़काया और इन सभी राज्यों को अपने में मिलाने की बात करी। परिणाम था ये हुआ, चेकोस्लोवाकिया दो भागों में बट गया और यहाँ से युद्ध की शुरुआत धीरे धीरे करके होने लगी। लीग ऑफ नेशंस की विफलता, जिसकी चर्चा हमने पहले ही कर ली है, और फाइनली अंततः जो हिटलर की विस्तारवादी नीति होगी, हिटलर जो कि वर्साई की संधि का अपमान जो था उसका बदला लेने के लिए फाइनली 1 सितंबर 1939 को पोलैंड पर हमला करके लेगा। ब्रिटेन और फ्रांस पोलैंड के सहयोग के लिए आएंगे और सोवियत संघ के प्रयास को नज़रअंदाज किया जाएगा, जहां पर यूएसएसआर जो है, सोवियत संघ जो है, इस युद्ध को टालने की बात करेगा, लेकिन ऐसा होगा नहीं। हिटलर ने स्टालिन के साथ एक गैर आक्रामक समझौता किया। दोनों देशों ने यूरोप को अपने प्रभाव क्षेत्र में विभाजित करने का संकल्प लिया। हिटलर पोलैंड में अपने जर्मन अल्पसंख्यकों के लिए न्याय चाहता था और इसलिए उसने पश्चिम में पोलैंड पर हमला किया। यूएसएसआर ने पूर्व से पोलैंड अपने सैनिकों को स्थानांतरित किए। ब्रिटेन और फ्रांस ने पोलैंड को किसी भी हमले के मामले में उसकी सहायता देने का आश्वासन किया था। तो पोलैंड का बचाव करने के लिए जब ब्रिटेन और फ्रांस आएंगे तो जर्मनी की सेना उस पर भी हमला करेगी, फिर जर्मनी की मदद इटली करेगा और जर्मनी इटली कर आगे मिलकर ब्रिटेन और फ्रांस के साथ युद्ध लड़ना शुरू करेंगे। आगे चलकर इस युद्ध में प्रवेश होगा यूएसएसआर का और फिर अमेरिका का और फिर जापान का। और युद्ध का परिणाम आप सभी को पता है। जापान के दो बड़े शहरों 6 अगस्त और 9 अगस्त को हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम गिराया जाएगा और जापान भी अंत में आत्मसमर्पण कर देगा और 1945 में युद्ध खत्म हो जाएगा। थोड़ा सा युद्ध का वर्णन यहाँ पर किया गया है कि जर्मनी ने 1 सितंबर 1939 को पोलैंड पर हमला किया।
यूएसएसआर उसके क्षेत्रों को विभाजित करने के लिए जर्मनी की सहायता के लिए आया। 1940 तक इटली ने युद्ध में प्रवेश नहीं किया, लेकिन जब फ्रांस आत्मसमर्पण करने के कगार पर था तो इटली ने जर्मनी की तरफ से फ्रांस के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी। लीग ऑफ नेशंस ने यूएसएसआर को निष्कासित कर दिया। जब उसने फिनलैंड पर हमला किया, जर्मनी द्वारा अधिकांश यूरोपीय पड़ोसियों को हराने के बाद 22 जून 1941 को सोवियत संघ पर हमला किया गया। यूएसए ने युद्ध का शुरुआत में विरोध किया, लेकिन आगे चलकर वो भी इस युद्ध में शामिल हो गया। 1941 में युद्ध में अमेरिका शामिल हुआ तो उसके जापान से संबंध खराब थे। इधर जापान ने भी युद्ध में प्रवेश किया और अमेरिका के कुछ नौसैनिक जहाज़ों को डुबो दिया। परिणाम अंत में मैंने आपको बता ही दिया, हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु हमला होगा और ये युद्ध समाप्त हो जाएगा। तो यहाँ पर युद्ध में क्या क्या हुआ ये इस चैप्टर में नहीं दिया। चैप्टर से आपके दो प्रश्न बनेंगे, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के रीजन और सेकंड वर्ल्ड वॉर के रीजन। I hope so इस प्रश्न के उत्तर आप दे देंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।